अगर आपने भी घर में बनाया आज सांभर और सोच रहे हैं कि साथ में vada होता है या डोसा होता तो ये होता है ना कि बहुत मुश्किल है इस समय बनाना, कौन बनाएगा, बहुत झंझट है। कुछ भी झंझट नहीं है। चलिए देखिए मैंने किस तरीके से बनाया है पंद्रह से बीस मिनट में। तो मैंने आधी कटोरी सूजी ली है और आधी कटोरी ही पानी डालकर उसको सोक करने के लिए दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दिया है। तो इसको हम 10 से 15 मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। जो सूजी है अच्छे से फूल जाएगी। अब इधर ही मैंने एक कटोरी भरकर, जो आधी कटोरी सूजी ली थी उसी की एक कटोरी भरकर मैंने पोहा लिया है और उसको भी मैं अच्छे से पानी डालकर जितना उसमें सोख हो जाए उतना मैं पानी डालकर इसको सोख लूँगी। तो पोहा और सूजी दोनों को हम अच्छे से सोख लेंगे। और ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद एकदम जो पोहा है वो चिड़वा जिसको आप बोलते हैं अच्छे से सोख हो गया है, पानी सारा उसने सोख कर लिया है। और अब हम इसको एक मिक्सी जार में पीस लेंगे। याद रखिएगा पीसते वक्त आपने इसमें एक परसेंट भी पानी नहीं डालना, इसको आपने ऐसे ही पीसना है। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हुआ तो कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए और वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। तो ये देखिए मैंने इसको पीस लिया और पीसने के बाद ये इस तरीके से एक अच्छा सा डो बनकर तैयार हो गया है, बढ़िया सा। इससे मैंने एक बूंद भी पानी नहीं डाला। तो सबको मैं एक बाउल में, एक पतीली में या जिसमें भी आप निकालना चाहते हैं आप लोग निकाल लीजिए। अब मैं इसी वाले में ही आ, मिक्सी जार में ये सूजी डाल दूंगी जो हमने सोक करी थी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट तक मैंने सोक करी है और इसको मैंने पीस लिया है। अब मैं इसको भी इसी जार में डाल देती, जो हमने पोहे का मिक्सचर था उसी में ही हम सूजी के मिक्सचर को भी डाल देंगे। अब हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करते वक्त आपने पानी नहीं डालना। इस तरीके से आप इसको हिलाइए, हिलाते हुए इसको अच्छा सा दोनों को मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स हो गया है डो, इस तरीके से होना चाहिए, इतना थिक। अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा अदरक और हरी मिर्ची, साथ में ही डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची मैं डाल रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं। और साथ में ही मैं डाल रही हूँ एक से दो पिंच हींग के, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो इसमें कड़ी पत्ता, धनिया पत्ता ये भी डाल सकते हैं, या लहसुन डालना हो वो भी डाल सकते हैं, जैसा फ्लेवर देना हो आप इसको दे सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने दो पिंच लिया मीठा सोडा, मीठा सोडा डालकर और इसके ऊपर मैं पानी डालूंगी ज़रा सा, ताकि ये मीठा सोडा एक्टिव हो जाए और फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो मिक्स करने के बाद हम इसको एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, सिर्फ एक से दो मिनट। और आप ये देखिए, जितनी देर में आपने ये सब चीज़ तैयार करी है उतनी देर में आपका तेल भी गर्म हो जाना चाहिए और झटपट से वड़े बन जाने चाहिए। अब वड़े का शेप देनी है तो मैंने इसके लिए एक बहुत ही आसान ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक इस तरह से कटोरी ले लीजिए और उसके ऊपर रुमाल, मलमल का कपड़ा, किचन नैपकिन जो भी हो आपके पास आप वो लीजिए और नीचे से खींचते हुए कपड़े को अच्छे से इसको घुमा लीजिए ताकि जो ऊपर नैपकिन का जो हमारा एक प्लेट सी बन गई है ये अच्छे से टाइट हो। ये इतनी टाइट हमें चाहिए। अब हम इस पर लगाएंगे पानी ताकि जब हम इस पर डो रखें तो आसानी से डो जो है आ, कपड़े को छोड़ दे। तो इस तरीके से हम इसको गीला करेंगे और इसको अच्छे से कर लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच पूरा भरकर डो का डालेंगे। डो रखने के बाद हम इसको हाथ से अच्छी तरीके से चारों तरफ से फैलाएंगे। बहुत मोटा नहीं रखना, बहुत पतला नहीं रखना, मीडियम जैसे आप vada खाते हैं उस तरीके से आपने वड़े का वो रखना है और इसको इस तरीके से दबाते हुए हम इसको फैला लेंगे। vada थोड़ा बड़ा ही अच्छा लगता है, आप चाहें तो छोटे भी बना सकते हैं। अब हम एक उंगली की सहायता से बीच में इसके होल करेंगे। जैसे कि बाज़ार में आप वड़े खाते हैं ना, तो आप सोचते हैं पता नहीं ये होल कैसे होगा, तो ये देखिए इस तरीके से आप इसको ईजिली बना सकते हैं। अब उसी को कटोरी को हम उल्टा कर देंगे, vada ऊपर पड़ा हुआ है और कपड़ा अपने आप छोड़ देगा वड़े को। तो ये देखिए कितना आसान है बनाना। तो इसी तरीके से हम दूसरा भी बना लेते हैं। वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, हो सकता है किसी को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आए और उसके काम की हो, उसको ये रेसिपी बनानी हो, वो सोच रहा हो कि किस तरीके से मैं आसान तरीके से medu vada बना लूँ। तो medu vada इस तरीके से बहुत आसान से बनाया जा सकता है। और सांभर बनाइए, कुछ भी बनाइए, साथ में चाहे नारियल की चटनी बनाइए और इस तरीके से फटाफट मेदू वड़े बनाइए और इंजॉय करिए। इसको आप शाम की चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो अब हम इसको उलट पलट कर कर अच्छा सा क्रिस्पी कर लेंगे। ये अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होंगे, जैसे कि आपको बाज़ार में देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से हमने अच्छे से इसको उलटते पलटते कम से कम चार से पाँच मिनट लगेंगे आपको vada तलने में। आपकी कढ़ाई बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप उसमें चार से पाँच वड़े इकट्ठे बना लीजिए। मैं भी चार इकट्ठे बना सकती थी, बट मैंने अभी इसमें दो ही डाले हैं। तो इस तरीके से मैंने प्लेट में निकाल लिए हैं और बाकी मेदू वड़े को भी मैं इसी तरीके से जो डो बचा है उसके मेदू वड़े बना लेती हूँ।
किस किस को ये रेसिपी पसंद आई प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर बताइएगा और आप लोग इसको ट्राई करेंगे कि नहीं ये भी बताइएगा। तो अब बाकी भी हमारे मेदू वड़े बनकर एकदम रेडी हैं। तो सारे मेदू वड़े बनाकर मैंने निकाल लिए हैं। एक meduvada मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि अंदर से कैसा है। अंदर से एकदम सॉफ्ट है, एकदम फ्लफ़ी है। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने घर पर मज़ेदार मेदू वड़े बनाएं और इंजॉय करें। और कितने आसान है बनाने में, 15 से 20 मिनट में मेदू वड़े बनकर तैयार हो जाते हैं।